नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपकी इस चैनल पर मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, मैंने अपने पिछले वीडियो पर बताया था कि अगर इस डीटीएच रिसीवर का जो पावर सप्लाई है सही है, लेकिन नो सिग्नल का फाल्ट अगर आपके इस DTH Card से है तो आप किस प्रकार से इसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने अपने पिछले वीडियो पर इस छोटी आईसी वाले मदरबोर्ड पर बताया हुआ था कि आप नो सिग्नल के फाल्ट को किस प्रकार से ठीक कर सकते हैं। और आज दोस्तों मेरे पास ये बड़ी आईसी वाला डीटीएच का कार्ड है जिस पर सेम प्रॉब्लम है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं टीवी स्क्रीन पर सिग्नल इंटेंसिटी ज़ीरो परसेंट है और सिग्नल क्वालिटी ज़ीरो परसेंट है। और ये जो फाल्ट है इस कार्ड के कारण है, हमारा पावर सप्लाई बिल्कुल सही है। अगर दोस्तों आपको भी यह फाल्ट देखने को मिलता है, आपको जो मैं तरीका बताने वाला हूँ इस प्रकार से आप इस फाल्ट को ठीक कर सकते हैं। हो सकता है कि आपका फाल्ट सही हो जाए। तो दोस्तों आपको इसके लिए क्या करना होगा, तो आपको इस प्रकार से एक छोटा सा वायर का टुकड़ा लेना है। तो सबसे पहले हम दोनों तरफ इसे छील लेते हैं। तो आपको इस प्रकार से दोनों तरफ आपको इसे छील लेना है। अब दोस्तों आपको किसी भी एक तरफ इस प्रकार से आपको कॉइल टाइप का बना लेना है। आपको इस प्रकार से कॉइल टाइप का बना लेना है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और अब दोस्तों आपको क्या करना है, तो सबसे पहले मैं इसे बंद कर देता हूँ। अब आपको यहाँ आप देख सकते हैं कि जो एल आउटपुट वाला पॉइंट है, तो दोस्तों आपको यहाँ कट वगैरह कुछ भी नहीं करना है। जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो पर बताया था, आपको यहाँ कुछ भी कटिंग वगैरह नहीं करना है। आपको सीधे इस बीच वाले पॉइंट पर इस वायर के टुकड़े को, इसका जो एक पॉइंट है, आपको इस प्रकार से सोल्डिंग कर देना है। अब इसके बाद आपको क्या करना है कि इसका जो दूसरा पॉइंट होगा, तो हमारा जो डीटीएच का पावर सप्लाई है, इस पावर सप्लाई पर यह जो सॉकेट होता है जिस पर से 12 वोल्ट आउट होता है ऑडियो बोर्ड के लिए, तो दोस्तों हम इस पर यह 12 वोल्ट जो है तो कनेक्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि सिंपल सा दोस्तों आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, केवल आपको इस प्रकार से एक छोटा सा वायर का टुकड़ा लेकर इसे 12 वोल्ट वाले सप्लाई पर आपको कनेक्ट कर देना है और आपको छोटा सा यहाँ वायर को कॉयल बनाकर और दोस्तों आपको इस एल आउटपुट वाले बीच वाले पॉइंट पर आपको सोल्डिंग कर देना है। अब मैं दोस्तों आपको इसे चालू करके भी दिखाता हूँ कि हमारा जो सिग्नल का प्रॉब्लम है तो ठीक हुआ कि नहीं। दोस्तों मैं इसे चालू करता हूँ। आप देख सकते हैं मैंने इसे ऑन कर दिया है और टीवी दोस्तों हमारा चालू है, लेकिन दोस्तों अभी सिग्नल नहीं आएगा। हमें क्या करना है कि अब हमें इसे यहाँ से निकाल कर इस दूसरे वाले पॉइंट पर लगा देना है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा जो सिग्नल का फाल्ट है, दोस्तों हमारा जो सिग्नल का फाल्ट है वह ठीक हो चुका है, आप देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको ये जो कॉयल आपने बनाया हुआ है इसे इस सिग्नल वाले आईसी के ऊपर आपको अच्छे से इस प्रकार से चिपका देना होगा, जिससे कि आपको अच्छे से सिग्नल रिसीव होगा। आप देख सकते हैं। इसी प्रकार से दोस्तों मैं आपको इसे छोटी वाली आईसी पर भी करके दिखाता हूँ। तो मैं दोस्तों इसे बंद कर लेता हूँ और मैं इसे निकाल लेता हूँ। इस पर भी सेम प्रॉब्लम है। अब मैं आपको इसे चालू करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों ये चालू हो चुका है, लेकिन आप देख सकते हैं इस पर भी नो सिग्नल का प्रॉब्लम है। इस पर छोटी आईसी वाला कार्ड लगा हुआ है। अब दोस्तों हम सेम प्रोसेस इसी प्रकार से इस पर भी करेंगे। हमने ये जो 12 वोल्ट इस पावर सप्लाई पर यहाँ से कनेक्ट किया हुआ है, इसे दोस्तों हम इसे आउटपुट वाले बीच वाले पॉइंट पर सोल्डिंग कर देंगे। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा कि मैंने पिछले वीडियो पर आपको बताया था कि इसे आप कटिंग करना है, लेकिन दोस्तों आपको यह पॉइंट कट नहीं करना है, आपको डायरेक्ट ही इसे जोड़ देना है। तो दोस्तों मैं इसे यहाँ जोड़ लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इस प्रकार से इसे भी जोड़ दिया है। लेकिन दोस्तों आपको ये जो आपने कॉयल बनाया हुआ है इसे आपको इस आईसी के ऊपर ही रखना है, तभी दोस्तों आपको सिग्नल अच्छे से रिसीव हो पाएगा। अब मैं इसे आपको चालू करके भी दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं बॉक्स हमारा चालू हो चुका है।
अब दोस्तों हम इसे यहाँ से निकाल कर यहाँ लगाएंगे और आप देख सकते हैं कि जो सिग्नल क्वालिटी है तो हमारा 50 परसेंट के ऊपर हमें रिसीव हो रहा है। तो दोस्तों यह बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। इस प्रकार से आप नो सिग्नल के फाल्ट को बहुत ही आसान तरीके से ठीक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा कि आपको इस कॉइल को जो कि आपने बनाया हुआ है, आप जब इस आईसी के ऊपर ही अच्छे दोस्तों इसे चिपका कर रखेंगे तो आपको अच्छे सिग्नल रिसीव होगा। तो दोस्तों यह बहुत ही सिंपल सा तरीका है जिससे कि आप इस कार्ड पर नो सिग्नल के फाल्ट को बहुत ही आसान तरीके से इस प्रकार से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।